Hello everyone, welcome to only civils Guru. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 20 January 2022 का करंट अफेयर। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट is, हाल ही में कौन ऑस्ट्रेलिया बिग बैश लीग में खेलने वाले पहले पुरुष भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं? तो दोस्तों option number B is correct, Unmukt Chand. ये हाल ही में उन्मुक्त चंद को ऑस्ट्रेलिया बिग बैश लीग में भारतीय क्रिकेटर के रूप में चुना गया है। Unmukt Chand Big Bash League में मेलबर्न रेनेगेड्स की तरफ से खेलते हैं तथा इनको वर्ष 2012 में भारत के अंडर 19 वर्ल्ड कप भी इन्होंने जिताया था। किसको? भारत को अंडर 19 वर्ल्ड कप भी जिताया था उन्मुक्त चंद ने। तथा इन्होंने हाल ही में भारतीय क्रिकेट को अलविदा कहने वाले युवा बल्लेबाज उन्मुक्त चंद ने ऑस्ट्रेलिया जाकर नया इतिहास रच दिया है। किसने? उन्मुक्त चंद ने ऑस्ट्रेलिया जाकर इन्होंने नया इतिहास रचने का काम किया है। आइए देखते हैं अपना second question, question number second. हाल ही में मुंबई नौसेना डॉकयार्ड में किस बिंदुवर्षक पोत में विस्फोट हुआ और क्यों? तो दोस्तों इसमें हमारा option number A is right, INS Ranveer. ये जो विध्वंसक पोत आईएनएस रणवीर के आंतरिक डिब्बे में विस्फोट हुआ है और आईएनएस रणवीर जो कि नवंबर 2021 में पूर्वी नौसेना कमान से क्रॉस कास्ट ऑपरेशन तैनाती पर था। इसकी गति लगभग पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटा है और इसको नौसेना में 28 अक्टूबर 1986 को कमीशन किया गया था। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में भारत का सबसे ऊंचा स्टेडियम बनाया जा रहा है? तो option number C is correct, Ladakh. यह स्टेडियम लद्दाख के लेह में बनाया जा रहा है और इस स्टेडियम में करीब 2500 लोगों की बैठने की सुविधा है और इसकी स्टेडियम की ऊंचाई समुद्र तल से 11000 फीट ऊंचाई पर है। कितनी? 11000 फीट ऊंचाई पर है। तो बात कर लेते हैं भारत की प्रमुख झीलों के बारे में।
ये जो वुलर, अनंतनाग, वेरीनाग, शेषनाग ये कहाँ पे स्थित है? ये जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। कौन कौन सी झीलें? वुलर झील, अनंतनाग झील, वेरीनाग और शेषनाग, ये जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। और भृगु, मछियाल, रेणुका झील ये हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं। और दोस्तों उत्तराखंड में नैनीताल, डोडीताल, भीमताल, सातताल ये उत्तराखंड में स्थित हैं। और सुखना झील जो है ये चंडीगढ़ में है। और राजसमंद, जयसमंद, नक्की, सांवर, फतेह सागर ये राजस्थान में है। ये कौन सी राजस्थान की झीलें हैं। और ये दोस्तों ये जो लोनार, पोवई, ये जो लोनार और पोवई नाम की जो झीलें हैं ये महाराष्ट्र में स्थित हैं। और लोकटक है जो ये मणिपुर में है स्थित। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ। हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण एनसीपीसीआर यानी कि National Commission for Protection of Child Rights आयोग के अनुसार अप्रैल 2020 से जनवरी 2022 तक कितने बच्चों ने अपने माता-पिता को खो दिया है? तो दोस्तों इसमें option number B is correct, 1.47 lakh. इसमें National Commission for the Protection of Child Right ने सुप्रीम कोर्ट को जानकारी दी है कि अप्रैल 2020 से 17 जनवरी 2022 तक देश के एक लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ बानवे बच्चों ने और अन्य कारणों के चलते अब माता-पिता में से किसी एक या दोनों को खो दिया है, जिसमें उड़ीसा नंबर वन पर है। और ये एनसीपीसीआर की जो स्थापना हुई है वो वर्ष 2007 में हुई है और इसका मुख्यालय जो हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है। तथा एनसीपीसीआर के जो चेयरमैन हैं वो प्रियंक कानूनगो हैं और ये बालकों के अधिकारी अधिकारों के लिए काम करते हैं। तो आइए देखते हैं question number fourth. Question number fourth is, हाल ही में किस टाइगर रिजर्व में सुपर मॉम नाम से सब मशहूर बाघिन की मौत हो गई है? तो option number A is correct, Pench tiger reserve जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ पे जो सुपर मॉम से जो मशहूर बाघिन थी उसकी हाल फिलहाल में मौत हो गई है।
तथा इस बाघिन का जन्म पेंच नेशनल पार्क में साल 2005 को हुआ था। साल 2008 में उसने पहली बार बच्चों को जन्म दिया। अब तक यह आठ बार माँ बन चुकी है और कुल उनतीस साधुओं को जन्म दिया है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी और छिंदवाड़ा जिले में स्थित है। और ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान को 1993 में टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स is, हाल ही में एनडीआरएफ ने 19 जनवरी 2022 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? ए सत्रहवां, बी अठारहवां, सी उन्नीसवां या डी बीसवां। तो दोस्तों इसमें हमारा right option option number A सत्रहवां। ये हर साल 19 जनवरी को एनडीआरएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है तथा इसकी स्थापना 19 जनवरी 2006 को हुई थी। तो दोस्तों एनडीआरएफ का जो फुल फॉर्म है वो है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स। इसकी स्थापना 2006 में आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 के तहत की गई थी तथा इसका मुख्य उद्देश्य जो था वो प्राकृतिक और मानव निर्मित आपदाओं में तत्काल सहायता प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य था। तथा एनडीआरएफ के वर्तमान महानिदेशक अतुल करवाल हैं। तो देखते हैं question number seven. Question number seven is, हाल ही में किसे लगातार दूसरी बार फीफा के सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में चुना गया है? तो option number A is correct, Robert Lewandowski. इनको सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी घोषित किया गया है। और जो सर्वश्रेष्ठ फीफा महिला खिलाड़ी है वो किसको चुना है? वो अलेक्सिया को चुना गया है। इसमें सबसे फीफा सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरस्कार गोलकीपर जो है वो कौन है? एडवर्ड मंडी। और सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष कोच कौन किसको चुना गया है? तो ये थॉमस को सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष कोच के रूप में चुना गया है। और दोस्तों फीफा का फुल फॉर्म जो है international federations of associations football, ये फीफा का फुल फॉर्म है। तथा इसकी स्थापना 21 मई 1904 को हुई थी और इसका मुख्यालय ज्यूरिख जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। तथा फीफा एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका काम पूरे विश्व की फुटबॉल को डेकोरेट करना होता है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। हाल ही में नारायण देवनाथ का निधन हुआ, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो option number A is correct, Narayan Devnath जो थे ये एक लेखक थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में रिलायंस रिटेल कंपनी ने रोबोटिक्स कंपनी एडवर्ब में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी है? तो option number A is correct, 55%। इन्होंने रिलायंस रिलायंस रिटेल रोबोटिक्स जो है कंपनी ने एडवर्ब में 55% की हिस्सेदारी खरीदी है। कितने परसेंट की? 55% की हिस्सेदारी खरीदी है। तो आइए देखते हैं question number 10। Question number 10 is, हाल ही में कहाँ पहली बार यातायात के लिए इन्फिनिटी ब्रिज खोला गया है? Option number C is correct, Dubai. इस संयुक्त अरब अमीरात अमीरात के दुबई में यातायात के लिए पहली बार इन्फिनिटी ब्रिज को खोला गया है। तो दोस्तों, आपके लिए आज का क्वेश्चन है कि पर्याय महोत्सव कहाँ मनाया गया है? ये आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कमेंट करके कि पर्याय महोत्सव ये कहाँ पे मनाया जाता है। और ये रहा दोस्तों 19 जनवरी 2022 का उत्तर। ये नवी महिला आइस हॉकी चैंपियनशिप 2022 हिमाचल प्रदेश में शुरू हुई है और इसका चैंपियनशिप का उद्घाटन राज्य के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के द्वारा किया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी हमारे 10 क्वेश्चन की सीरीज़। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। तो कल मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care. Thank you.